Hello hello welcome to the video. और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं BSc Agriculture और वेटनरी डिप्लोमा में कौन सा बेस्ट है। काफ़ी सारे लोग के कमेंट आ रहे थे कि वेटनरी डिप्लोमा और BSc Agriculture में से कौन सा कोर्स करना चाहिए। तो सबसे पहले हम आपको आपको बता दें कि BSc Agriculture जो है वो एक बैचलर डिग्री कोर्स है और जो वेटनरी डिप्लोमा है वो एक डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट कोर्स है। मतलब ये एक बैचलर्स डिग्री कोर्स है और एक सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कोर्स है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि BSc Agriculture में आप agriculture और फार्मिंग के बारे में पढ़ेंगे, वेटनरी डिप्लोमा में आप, आप वेटनरी मेडिसिन के बारे में पढ़ेंगे। BSc Agriculture में आप टिपिकली थ्री से थ्री टू फोर ईयर्स मतलब कि तीन से चार साल की डिग्री होती है BSc Agriculture की। वहीं वेटनरी डिप्लोमा को आप दो से तीन साल में कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको एलिजिबिलिटी के बारे में बताऊं तो BSc Agriculture में जनरली आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है और वहीं वेटनरी डिप्लोमा में भी आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। इसके अलावा आपको बता दूं कि आपको क्या पढ़ना पड़ेगा तो BSc Agriculture में आपको crop cultivation, animal husbandry, soil science, मिट्टी के बारे में आपको अलग अलग फसलों के बारे में पढ़ना पड़ेगा। वेटनरी डिप्लोमा में आप, आपको एनिमल्स के बारे में, एनिमल की फिजियोलॉजी, उसमें अलग अलग बीमारियों के बारे में, सर्जरी के बारे में, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा आपको बता दूं कि कैरियर अपॉर्चुनिटी क्या क्या है। एक बार हम ये डिस्कस कर ले, फिर मैं आपको सैलरी भी बताऊंगा कि दोनों की सैलरी में क्या डिफरेंस है। कैरियर अपॉर्चुनिटी में आपको बता दूं कि अगर आप BSc Agriculture करते हैं तो आप लोग जो है एग्रोनॉमिस्ट बन सकते हैं, farm manager, agriculture researcher, agriculture consultant की जॉब आप कर सकते हैं। वेटनरी डिप्लोमा करने के बाद आप वेटनरी टेक्नीशियन बन सकते हैं, animal health inspector, wild life veterinarian आप बन सकते हैं। लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट मतलब कि आपको कोई अलग से लाइसेंस की ज़रूरत है क्या, तो BSc Agriculture में आपको कोई भी लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है। जनरली वेटनरी डिप्लोमा कर, करते टाइम आपको काफ़ी मतलब एक लाइसेंस आपको बिल्कुल मिलता है काफ़ी सारी कंट्रीज़ में। अपने इंडिया में अभी तक ऐसा कोई लाइसेंस नहीं है, बट काफ़ी सारी कंट्रीज़ में ऐसा लाइसेंस मिलता है वेटनरी डिप्लोमा करने वाले को भी। अगर आपको BSc Agriculture के बाद और पढ़ाई करनी है तो आप मास्टर्स कर सकते हैं, पीएचडी कर सकते हैं। अगर आपको वेटनरी डिप्लोमा करने के बाद आगे पढ़ाई करनी है तो आप एक एडवांस डिग्री मतलब कि आप डॉक्टर की डिग्री कर सकते हैं डिप्लोमा के बाद। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं सैलरी सैलरी के बारे में। BSc Agriculture जो है वहाँ पर आपको जनरली अगर आप एग्रोनॉमिस्ट बनते हैं तो आपको थ्री लाख तक सैलरी मिलती है पर ईयर की। अगर हम बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर आपको अलग अलग तरीके से अपनी टेक्निक्स और जो मैनेजमेंट है, क्रॉप मैनेजमेंट, ये सब देखना पड़ेगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ फार्म मैनेजर तो इनकी सैलरी रहती है ढाई लाख से पाँच लाख तक पर ईयर। इसके अलावा agriculture रिसर्चर की सैलरी होती है three to eight lakhs per year. और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ agriculture कंसल्टेंट तो इनकी काफ़ी अच्छी सैलरी होती है, फाइव टू सिक्स लैक्स या फिर सेवन लाख तक भी जा सकती है। और ये सिर्फ इनिशियल फिगर से हो सकता है कि आपका जैसे जैसे अगर आपका एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस बढ़ता है तो ये सैलरीज भी बढ़ सकती है। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि यही सैलरी मिलेगी, इट डिपेंड्स ऑन कि आप कौन से कॉलेज से BSc Agriculture कर रहे हैं और बहुत सारे फैक्टर्स हैं। ये एक जनरल फिगर है, इसको आप इतना दिल पे ना लगाए, हो सकता है कि इससे कुछ और भी आपको यहाँ पर फिगर्स देखने मिल सकते हैं। वेटनरी डिप्लोमा जो है उसकी सैलरी आपको बता दूं कि यहाँ पर जो डिप्लोमा जो लोग करते हैं वेटनरी में उनकी सैलरी थोड़ी कम रहती है इनिशियली में। वेटनरी टेक्नीशियन अगर आप देख सकते हैं दो लाख से चार लाख पर ईयर।
एनिमल हेल्थ इंस्पेक्टर अगर आप बन जाते हैं वेटनरी डिप्लोमा करने के बाद तो आपका तीन से छः लाख की सैलरी रहती है। इसके अलावा अगर आप वाइल्ड लाइफ में काम करते हैं, क्योंकि वाइल्ड लाइफ में काफ़ी ज़्यादा वेटनरी डिप्लोमा जो करे हुए लोग रहते हैं उनकी काफ़ी डिमांड रहती है, तो वहाँ पर आपको अच्छा स्कोप और अच्छा सैलरी देखने मिल सकता है। थ्री लाख टू सिक्स लाख तक सैलरी आपको देखने मिल सकती है, बिकॉज वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहती है। आप वेटनरी डिप्लोमा करके करके पेट क्लिनिक में भी काम कर सकते हैं। काफ़ी बड़े बड़े पेट क्लिनिक से जहाँ पर वेटनरी डिप्लोमा जो लोग करते हैं उनको रिक्रूट करा जाता है, तो आप लोग वहाँ पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और वहाँ पर भी काम कर सकते हैं। So this was a comparison between veterinary diploma and BSc agriculture. I hope so आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। Thank you so much for watching the video. Bye bye.